मलेशिया एरलाइन्स फ्लाइट MH3 10714-2014 8 मार्च 2014 को मलेशिया एरलाइन्स की फ्लाइट MH3 10714 कुवालालंपूर से बीजिंग के लिए उडान भर रही थी उडान भरने के कुछ ही समय बाद विमान का रडार से संपर्क तूट गया इस विमान में 249 लोग सफर कर रहे थे फ्लाइट का कोई पता नहीं चल सका और आज तक यह एक रहस्यमय घटना बनी हुई है कई देशों ने समुद्र में इसे ढूंडने की कोशिश की लेकिन सिर्फ कुछ छोटे टुकडे ही मिल पाए यह दुर्घटना एक बड़ी पहेली बनी हुई है क्योंकि विमान का सिगनल अचानक रडार से गायब हो गया था इस घटना ने पूरी दुनिया के लोगों को हिला कर रख दिया और परिवारों के लिए यह कभी न खत्म होने वाला इंतजार बन गया क्योंकि उन्हें आज तक अपने प्रियजनों का कोई ठोस जवाब नहीं मिल सका लोग इस घटना को लेकर कई तरह की शडियंत्र सिधान्त, कॉंस्पिरेसी थियरीज बनाते हैं लेकिन सच्चाई अब तक एक रहस्य ही है यह दुरगटना कैसे और कहां हुई यह समझ पाना बहुत कठिन है क्योंकि इसका कोई ठोस सबूत नहीं मिल पाया लेकिन एक अनुमान यह है कि विमान समुद्र के उपर किसी तकनीकी खराबी के कारण दुरगटना ग्रस्थ हुआ होगा इस फ्लाइट दुरगटना का जिक्र करते समय लोगों का दुहक और तनाव बहुत गहरा महसूस होता है क्योंकि यह घटना न केवल यात्रियों बलकि उनके परिवारों के लिए भी एक दर्दनाक पहेली बन चुकी है